मालदीव में राश्टपती का चुनाव हो रहा है वोट डाले जा रहे हैं चीन और भारत की इस चुनाव पर पहनी नजर है बताया जा रहा है कि मालदीव मुखरूप से परटन के लिहाज से देखा जाता है इसलिए भारत और चीन की नजर राश्टपती चुनाव को लेकर जादा है अंतराश्टी पर विख्षकों और विपक्षी दलों ने आशंका जाहर किये ये चुनाव निस्पक्ष और पारदर्शित नहीं होंगे आपको बता दें कि मौजूदा राश्टपती अब्दुल्ला यमीन दूसरा कारकाल हासिल करने के लिए चुनाव मैदान में मौजूदा राश्टपती पर लोगों की दमन और मानावधिकार का उलंगन के आरूप लगते रहें राजनीतिक विशलेशकों की राय है कि यमीन को चीन का समर्थन हासिल है उन्हें उब्राहिम मौँमद सोले चुनोती दे रहे हैं इब्राहिम के पक्ष में भारत और पश्चमी देसों का समर्थन माना जा रहा है बताया ये भी जा रहा है कि चुनाव से पहले शाम को पुलिस ने विरूधी गडबंधन के चुनाव मुख्याले पर छापिकी कारवाई की यूरोपीय यूनियन और अमेर्का ने चुनाव की निस्पक्षिता को लेकर चिंता जाहर की है स्टार्ट यूर कारियर विफ अगर आप भी बनना चाहते हैं अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और विपोटर, पीजियो एटिटर, कैमरामन या स्क्रिप राइटर तो हमें संपच करें अगर आप भी बनना चाहते हैं